तो हेलो साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार success knowledge youtube channel पर। तो दोस्तों आज मैं आपको LCR परिपथ के बारे में बताने वाला हूं। जब एल, एल प्रेरकत्व धारिता सी तथा प्रतिरोध आर एक परिपथ में श्रेणी क्रम में जुड़े हों तो उनकी प्रतिबाधा और कलांतर की वैल्यू क्या होगी। इसके लिए आपको एग्जाम पर पूछा जाता है, 100% ये क्वेश्चन 2020 में पूछा जाएगा, इसलिए इस क्वेश्चन को अंत तक देखना। मैं एक एक डाउट इस क्वेश्चन में क्लियर कर दूंगा। तो इस क्वेश्चन में पेन कॉपी लेकर बैठना, क्योंकि मैं इस क्वेश्चन के बारे में ज़्यादा लिखूंगा नहीं, हालांकि आपको समझा ज़्यादा दूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको LCR परिपथ को एक पहले आपको एल परिपथ और सी परिपथ इन सभी को एक श्रेणी क्रम में जोड़ देना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे देखिए एल के लिए बना दिया और ये सी के लिए बना दिया, क्योंकि श्रेणी क्रम में जोड़ना है इसलिए एक ही लाइन पर रहेंगे। और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये आर के लिए बना दिया। अब क्या करेंगे हम इसको ऊपर ऐसे श्रेणी क्रम में चूँकि हमें बनाना है तो ये हो क्या जाएगा, देखिएगा ये हो जाएगा यहाँ से इस इधर हम एक प्रत्यावर्ती निवेशी वोल्टेज लगा देते हैं। तो चलिए उसे भी यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने उसे ऐड कर दिया तो वो होता क्या है, V बराबर V naught sine omega T. क्या होता है, V बराबर V naught sine omega T. इसके बाद इतना हो जाने के बाद यहाँ पे हम दिखा देते हैं कि इस सिंबल पर हमने क्या-क्या लिया है। तो यहाँ पे हमने देखिए लिया क्या है, यहाँ पे हमने लिया है एल और यहाँ पे लिया है सी और यहाँ पे लिया है आर। ये हमारा हो गया LCR। तो एल का विभवांतर जो होगा दोस्तों वह होगा वी एल तथा सी का जो विभवांतर होगा वह होगा वी सी तथा आर का जो विभवांतर होगा वह होगा वी आर. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वाला जो टर्म है वो समझ में आ गया होगा। इसके लिए आपको एक नेक्स्ट चित्र और बनाना होता है जो कि मैं भी उसे भी बिल्कुल आसानी से समझा दूंगा। तो सबसे पहले बात आती है LCR परिपथ की। तो इसको ऐसे मैंने बताया था कि इस प्रकार से आप प्रेजेंस कर लीजिए। तो अब यहाँ से सपोज करिए एल यहाँ पे होता है आपका, क्या होता है एल आपका ये होता है ऊपर वाला। इसके बाद यहाँ पे आपका जो होता है ना नीचे, नीचे होता है सी और ये होता है आर। ये जो होती है आपकी, ये होती है धारा की दिशा। क्या होती है ये हमारी होती है धारा की दिशा। अब इसके बाद दोस्तों बात आती है कि हमें निकालना है थीटा का मान। तो अब थीटा की परिभाषा आप जानते हैं कि ऐसा परिप-, ऐसी दो लाइनें जहाँ पर एक दूसरे को आपस में काटती हैं वहाँ पर एंगल बनता है। तो हमें कलांतर बनाना निकालना है, यानी कि यहाँ पर एंगल बनेगा। तो चलिए हम यहाँ पे एंगल बना देते हैं। आप यहाँ इधर को भी एंगल बना सकते हैं और इधर को भी एंगल बना सकते हैं। तो मैंने मान लिया मैंने यहाँ को एंगल इधर को बना दिया है। अब क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा मिला देते हैं ताकि यहाँ पे हमें चित्र आसानी से बन सके। अब यहाँ से चित्र बन गया। तो अब ये बताइए ये एक सीधी लाइन हो गई, इसके बाद ये भी एक सीधी लाइन हो गई, तो इनके बीच में कितने अंश का कोण बनेगा दोस्तों, तो यहाँ पे बनेगा 90 अंश का। कितने अंश का, 90 अंश का कोण बनेगा। यहाँ पे दोस्तों जो ये वी एल है ना, इसका विभवांतर जो होगा वह होगा वी एल, और ये जो आर है इसका विभवांतर होगा वी आर, और ये अब यहाँ पे अब ये वी है जो वी सी, इसका विभवांतर होगा वी सी। तो अब मुझे ये बताइए कि मुझे इतने और इतने की दूरी चाहिए, मुझे इतने की और इतने की अलग-अलग पता है, तो क्या मैं जब V L minus V C कर दूंगा तो निकल आएगी ना, तो इसे मैं कर दूंगा वी एल माइनस के वी सी। तो उम्मीद करता हूँ इतना सा टॉपिक आपके समझ में आ गया होगा, तो आगे आपको समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी मेरे दोस्त। अगर आपको यहीं तक समझ में नहीं आया तो वो आपको समझने में प्रॉब्लम जा सकती है। तो ये मेन लाइन है वी लाइन, और इसके बाद हमारा जब ये इसकी वैल्यू जब हमारी इतनी है तो इसकी भी वैल्यू हमारी क्या होगी, वही होगी। तो इसकी भी वैल्यू मेरे दोस्त क्या होगी, वी एल माइनस के वी सी। अब उम्मीद करता हूँ दोस्तों इतना टॉपिक आपके समझ में आ गया होगा। तब बात आती है इसमें आपको थ्योरी क्या लिखनी है। तो इसमें आपको थ्योरी दोस्तों वो लिखनी है, तो अब इस पर थ्योरी क्या लिखनी है, इसी के अकॉर्डिंग थ्योरी लिखनी है आपको। इससे लिखना है सबसे पहले इस वाले चित्र से, इस चित्र से आपको क्या लिखना है, माना एल प्रेरकत्व एल तथा धारिता सी व प्रतिरोध आर एक लाइन यानी श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, जिनका विभवांतर क्रमशः वी एल तथा वी सी और वी आर है। यहाँ पे आप दूसरी परिभाषा में आप लिख सकते हैं, माना प्रेरकत्व एल जिसका विभवांतर वी एल तथा धारिता सी जिसका विभवांतर वी सी तथा या और ओ प्रतिरोध आर जिसका विभवांतर वी आर है, तीनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, जिनका प्रत्यावर्ती निवेशी वोल्टेज वी बराबर V naught sine omega T है। ये दोस्तों टिप्स एंड ट्रिक है, यही है दोस्तों मेरी ट्रिक। यहाँ पे मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक बताता हूँ, तो यही है मेरी ट्रिक। दोस्तों हमको एल सी आर परिपथ को एक श्रेणी क्रम में जोड़ना था, तो हमने क्या किया, इसको एल और सी और आर को एक ही लाइन में रखा ताकि एक ही सीरीज पर जोड़ सकें। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाना होगा, इसको इनको हमने श्रेणी क्रम में जोड़ा है तो कुछ बैटरी वगैरह की आवश्यकता होगी, लेकिन इस पर अगर बैटरी वगैरह नहीं लगी तो हम यहाँ पर लगा देंगे प्रत्यावर्ती वोल्टेज। इसके बाद मैंने बताया था एल सी आर परिपथ को आपको इस लाइन से डिनोट करते हैं, जहाँ पे एल होता है और ये सी होता है और ये आर होता है। अब इनके विभवांतर क्रमशः यहीं पे मैंने आपको बता दिया था कि अगर एल है तो विभवांतर वी एल हो जाएगा, सी है तो वी सी हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, यहाँ इतना सा क्लियर हो गया होगा आपको। अब यहाँ पे इतनी सी डेफिनेशन इस तरह की क्लियर हो गई होगी कि माना एल तथा एल जिसका विभवांतर वी एल तथा धारिता सी जिसका विभवांतर वी सी तथा प्रतिरोध आर जिसका विभवांतर वी आर है, तीनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, जिनका प्रत्यावर्ती निवेशी वोल्टेज वी बराबर V naught sine omega T है। अब आते हैं इधर, तो यहाँ पे मैंने बताया था कि आपकी धारा की दिशा होती है, इसी धारा की दिशा में आपका क्या पाया जाता है, आर पाया जाता है। तो यहाँ लिखेंगे जहाँ आर जिसका विभवांतर वी आर है वैद्युत धारा की दिशा में है, किसकी दिशा में है, वैद्युत धारा की दिशा में है, तथा एल क्या है, तथा एल जिसका विभवांतर वी एल है वैद्युत धारा की दिशा से, ये वैद्युत धारा की दिशा है ना, अब ये ऊपर है तो ये अग्रगामी होगा, क्या होगा, अग्रगामी होगा। तो ये देखिए ये दोस्तों ऊपर है तो ये क्या कह देंगे आप, वैद्युत धारा की दिशा में 90 प्लस 90 पर 90 एंगल अग्रगामी है। क्या है, जो जब हम बात, बात करें एल की तो यहाँ पे आप लिखेंगे प्रेरकत्व एल जिसका विभवांतर वी एल है, वैद्युत धारा से 90 अंश अग्रगामी है। क्या है, 90 अंश अग्रगामी है। तथा धारिता सी, तथा क्या है, धारिता सी विद्युत धारा से 90 अंश अब ये पीछे बनी हुई है, इसलिए क्या अंश होगा, पश्चगामी है। तो यहाँ पे बोल देंगे 90 अंश पश्चगामी है। तो उम्मीद करूँगा दोस्तों कि इसकी थ्योरी आप समझ चुके होंगे। अब इसकी थ्योरी के लिए मैं आपको एक दिखा रहा हूँ, तो आप उसके लिए स्क्रीनशॉट आप थ्योरी का ले पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक मेरी पुरानी रजिस्टर पे थ्योरी लिखी रखी हुई थी, तो उसको मैंने दिखाने की कोशिश की। अगर आपको ठीक ठाक लगे, थ्योरी अच्छी है, थ्योरी सही है, थ्योरी गलत नहीं है, समझ में आ रहा हो तो आप इसे नोट कर सकते हैं। मैं आगे डेरिवेशन बताता हूँ। तो यहाँ पर आप चित्र पर देख पा रहे हैं कि ये जो दूरी है इतनी वी की है, और ये इतनी जो दूरी है ये V L minus V C की है, और ये जो इतनी दूरी है वी आर की है। तो यहाँ से आपको क्या पता लग रहा है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो यही फार्मूला हम सभी में लगाते चले आ रहे हैं, तो इसमें भी लगा देंगे दोस्तों। तो यहाँ पे जब हम लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर यानी V L minus V C का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे लिख देंगे V L minus V C का होल स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर यानी वी आर का स्क्वायर। इतना सा कर देंगे दोस्तों। इसके बाद यहाँ से ये वी है तो इस में स्क्वायर लगा हुआ है तो इधर ले जाएंगे तो क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। तो इसमें हम रूट लगा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर बराबर, यहाँ पूरे को रूट के अंदर बंद कर देंगे। क्या करेंगे, पूरे को रूट के अंदर हम लोग बंद कर देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ वैल्यूज लिखी हुई है, यानी वी एल की वैल्यू होती है I X L, V C की वैल्यू होती है आई एक्स सी और वी आर की वैल्यू होती है आई आर. तो डायरेक्ट मैं दोस्तों यहाँ पे पुट कर लेता हूँ। तो वी एल की वैल्यू क्या होती है दोस्तों, आई एक्स एल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा I X L minus V C की वैल्यू क्या होती है आई एक्स सी, तो यहाँ पे मैं पुटअप कर लेता हूँ। इस पर लगा है होल स्क्वायर, तो यहाँ पे लगा लेता हूँ whole square plus V R, V R की वैल्यू होती है आई इंटू में आर, तो इसमें लगा लेता हूँ होल स्क्वायर। अब दोस्तों आप क्या देख रहे हैं कि इसमें से आप स्क्वायर यानी आई स्क्वायर कॉमन कर सकते हैं, इसमें से क्या कर सकते हैं, आई स्क्वायर कॉमन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आई स्क्वायर डायरेक्टली कॉमन निकाल रहा हूँ, आप समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर देखिएगा मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ और आप समझने का प्रयास ज़रूर करें। तो यहाँ पर आई स्क्वायर में पूरे से जब कॉमन निकाल रहा हूँ, देखिएगा जब यहाँ से और यहाँ से मैं आई कॉमन निकालूंगा तो यहाँ पर ये होल स्क्वायर के कारण आई स्क्वायर कॉमन आएगा। अगर आपको कॉमन लेना समझ में नहीं आया तो इसको A square plus B square plus two A B में खोलिएगा, उससे आपका बहुत लॉन्ग हो जाता है, इसलिए यहीं से आप समझने की कोशिश करिए। जब इधर से हमें आई कॉमन मिल रहा है तो आई कॉमन जब निकालेंगे तो ये कॉमन भी हमारा कहे में आएगा, स्क्वायर के कारण पूरे में स्क्वायर है इसलिए कॉमन कहे में आएगा, स्क्वायर में। यहाँ पे हमारे पास अंदर क्या बचा, X L minus X C, क्या बचा, X L minus X C.
अब प्लस, अब यहाँ से भी आप दोस्तों चाहें तो ये, ये लिखा हुआ है आई स्क्वायर और प्लस में आर स्क्वायर, तो यहाँ से पूरे से आई स्क्वायर कॉमन हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ से हम पूरे से देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से हम पूरे से कॉमन निकाल लेते हैं। तो यहाँ से जैसे कि हम पूरे से कॉमन निकालेंगे तो हो क्या जाएगा, आई स्क्वायर हम पूरे से कॉमन निकाल रहे हैं तो ये हो जाएगा X L minus X C plus का आर स्क्वायर. और इसके बाद हमें पूरे से आर का आई कॉमन निकाल लेना आई स्क्वायर। अब ये आई आ जाएगा दोस्तों अपान में, तो ये हो जाएगा बी, और ये आई रूट के बाहर आ जाएगा इधर, कुल मिला के इधर से आई हट के इधर आ सकता है। अब तो ये, ये गुणे में हो जाएगा तो इकाई में आ जाएगा, बटे में तो हो जाएगा V upon I equal to. अब यहाँ पे देखिएगा हो क्या जाएगा, बहुत गौर से समझने वाली बात है। एक्स एल बराबर जो फार्मूला होता है आपका होता है ओमेगा एल, क्या होता है यहाँ पे याद रखिएगा आप मेरी बात, एक्स एल बराबर आपका फार्मूला होता है ओमेगा एल। तो यहाँ पे इस एक्स एल के स्थान पे मैं रख देता हूँ ओमेगा एल। फिर इसके बाद ओमेगा सी बराबर, ये एक्स सी बराबर होता है वन अपान ओमेगा सी, क्या होता है वन अपान ओमेगा सी। तो इस पे लगा देंगे हम लोग होल स्क्वायर, क्या लगा देंगे, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला जो था ना ये हमारा होल स्क्वायर में था, इसलिए ये भी हमारा होल स्क्वायर में होगा, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, और ये भी हमारा होल स्क्वायर में होगा। टोटल से हमने कॉमन आई निकाला था तो ये टोटल से हमारा कॉमन बना रहेगा। इसके बाद क्या होगा, यहाँ भी स्क्वायर लग जाएगा और प्लस में क्या होगा आर स्क्वायर. अब इतनी सी हमारी बात आपके समझ में आ गई हो तो मुझे कमेंट करके जल्दी से बताइए। तो बस दोस्तों यहाँ ये वी अपान आई क्या हो जाता है जेड, तो यही हमारा क्या होता है प्रतिबाधा, क्या होता है प्रतिबाधा। तो यहीं से हमारा ये निकल के आता है प्रतिबाधा। मैं इसको लिखने की कोशिश करता हूँ, हालांकि मैं भी एक कैमरे के आइकन पर देख देख के लिख रहा हूँ, मैं कॉपी देखने को मुझे नहीं मिलती लिखते टाइम। तो ये वी अपान आई को हम क्या लिख लेंगे जेड, और ये हमारा वही फार्मूला जो हमने ऊपर लिखा हुआ है निकल के आ चुका है। ये क्या है omega L minus one upon omega C का होल स्क्वायर और प्लस का आर स्क्वायर. तो ये हमारा निकल के आ गया प्रतिबाधा का सूत्र। अब हम निकालेंगे कलांतर, क्या निकालेंगे दोस्तों कलांतर। तो आप जानते हैं जेड, कलांतर जेड बराबर आप फार्मूला जानते होंगे जेड इक्वल टू, आप जानते हैं कि लंब बटे आधार। तो यहाँ से चित्र में मैं आपको फिर से ले चलता हूँ, तो चित्र में ये क्या है हमारा, ये है लंब और ये है आधार, तो हो जाएगा लंब बटे आधार। तो लंब की वैल्यू कितनी है दोस्तों देख सकते हैं वी एल माइनस के वी सी। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे टेन थीटा टेन फाई, यहाँ से हम क्या लेंगे टेन फाई बराबर, तो यहाँ से हो जाएगा टेन फाई बराबर एक ओमेगा एल थी, तो लंब बटे आधार होता है, तो ओमेगा की लंब की वैल्यू क्या।